ये एक छोटी सी प्यारी सी story है जिसमें आप देखेंगे कि कितना प्यार करने वाले दो स्टूपिड लव बर्ड्स कैसे अलग हो जाते हैं। आप सभी को ये story बहुत पसंद आएगी। तो दोस्तों, देखते हैं प्यारी सी story को। कुछ चीज़ें नज़रों के सामने रहकर भी इतनी दूर चला जाता है कि उसकी एक और आखिरी झलक देखने के लिए जो एक जन्म भी कम पड़ जाता है। हमारे आज के story के हीरोइन जोया परवीन और हीरो अभी है। जोया अभी को कॉल करती है तो कोई कॉल नहीं उठाता, पर एक ही सेकंड में जोया को वापस कॉल आता है। जोया कॉल उठाती है और हेलो में अभी की आवाज़ सुनती है, तभी कहती है, तुम अभी फ्री हो? अभी जोया की आवाज़ सुनकर पहचान लेता है और कहता है, मैं तुम्हारे लिए पूरी ज़िंदगी फ्री हूँ। तभी जोया कहती है, अभी तुम कहाँ पर हो? मैं बस स्टैंड पहुँचने वाली हूँ, जो इनका पहले का कोड वर्ड होता है। जोया बोलती है, पाँच मिनट और लगेगा। और अभी हैरान होकर पूछता है, सच्ची जोयू? वो यूँ ही वो हूँ में जवाब देती है। अभी हड़बड़ाहट में बोलता है, मैं अभी आया, तुम टर्निंग के पास ही उतर जाना। वो बोलती है, ओके। वो ऑटो से बाहर के नज़ारे को देख कर अपने पुराने दिन को याद करने लगती हैं और ऑटो वाले को बोलती है, भैया यहीं बस टर्निंग के पास ही रोक दीजिएगा। ऑटो रुकती है और जोया नीचे उतर कर किराया देती है। तभी सामने से हाफते हुए हाफ पैंट पर हाफ पैंट और टी शर्ट में बाल को ठीक करता हुआ दौड़ता आता है और चेहरे पर लंबी सी मुस्कान के साथ जोया की तरफ देखता है और हाफते हुए अपना सर हिलाता है। जोया नीले रंग की कोट पैंट पहनी हुई, उसके लंबे लंबे बाल उड़ रहे थे। जोया उससे अपनी हाथों से पकड़ कर हटाती है। सामने में अभी को देखकर जोया भी मुस्कुराती है और एक गहरी सी सांस लेकर छोड़ती है। अभी जोया के पास आता है और वो घड़ी की तरफ देखकर कहता है, दो साल सात महीने अठारह दिन छः घंटे पाँच मिनट दो सेकंड बाद हम फिर से मिल रहे हैं। जोया उसकी ये बात सुनकर हंसती है और कहती है, तुम कभी नहीं सुधरोगे। तो अभी बोलता है, तुम्हें क्या लगता है कभी नहीं।